पछले कुछ दिनों से महाराश्टर की राश्टिती में बहुत मुझाला रख़िया है यह राश्टी की हो यह यह मजया हो रहा है यह सब जानने के लिए आप परची है पते निकल से समाझ सेवक विने छाबडा जी के पास काफी राश्टीती की जानते हैं और जानते हैं का न क्या हालत हो गया है जी मेरी बार में और शेव शेयना अपने पुत्र मोह में फस्तु के उसके बदले सारी राजनेती का सत्यानास कर दिया और जी जी पीवनों से दोस्ती तोड़ी है जी जी वालों को क्या फरक पर आज मुख मंतरी नहीं बना और छे मीने में में बनेगा साल तुम कितने दिन चला पाओगे यह तुम पर है तो यह जाता हूं सारे दल एक और दल बनाड़े मिलके शिव शेयना एंसीपी कांग्रेस जो भी मुलाएं मायावती यह वो सब एक पार्टी बनाए फिर मोद्री से मुकाबला करें बात करें तो पहले ही कह चुका हूं कि बनाने के अलावा और क्या है किसको ज्यादा सीटे मिली है कुछ जितनी सीटों पर बुलड़े हैं सतर प्रसेंट सीटे जीती है यह तो बीजेपी की गलती है कि शीव शेयना में पिछली बार अपने दम पे लड़ी थी और इनको भी अब की बार अपने दम पे 288 सीटों प मारास्त्रा में भी देख लो वोट बैंक बड़ा है था यह मैं मान रहा हूं लेकिन उनका वोट बैंक तो बड़ा था परसेंटेज उनकी छर्टी से 40 हो भी है इसलिए वहां कोई ऐसे दिकत नहीं है दूसरी साथ मिलके बनाने ही पड़ती है जब आपके पास बहुत नहीं अच्छी बात है लेनी चाहिए उनको छुपन मैं तो चाहरा हूं कि उनकी अपना परपरस पूरा हो गया कि मुख मंत्री शीव सहां को बनेगा उनका हो गया चाहे आगे कितना नुक्सान हो क्या हो कांगलस के दुश्मन आज दोस्त बन बैठे है तो अच्छी बात है पर मेरे हिसाब से बीजेपी आप वालों से नहीं जीता है बस फ्री बिजली फ्री पानी फ्री अपको सीवर के कनेक्शन में फ्री में करना चालू कोई दिया है क्योंकि जिन्ता को लुभाएगा लुभाएगा किसको गरीब आदमी को भीब चाहिए वो देखे अपने इसनी मजाक है लो तंतवी दहजा उड़ाए जावी है तीनों दल मिलके जो सकाई बनावे हैं सकाई जादने चलने वाली नहीं है और यही हाल दिल्ली में होगा दिल्ली में आम आनी पार्टी के मुकाबले कोई भी नहीं है क्याम परसें रिफान खान केसा चितेशन आजा दिल्ली में आज एक्सपेस